आज बात करेंगे गीता थेरेपी की, और गीता थेरेपी में आज हम ट्रिगर लेंगे जूत देवता और जुराबी देवी का। तो ये जूत देवता और जुराबी देवी कैसे इंसान को तंग करते हैं और इनसे कैसे पीछा छुड़वाना है, ये आज हम गीता थेरेपी में जानेंगे। तो सबसे पहले आप वर्कशीट बना लें। सबसे पहले आपने ए बी सी डी ये चार कॉलम तो बनाने ही बनाने हैं। इसके बाद यहां पर ट्रिगर, ट्रिगर में जूत देवता और दूसरा ट्रिगर है जुराबी देवी, जुराबी देवी या चप्पल रानी, चप्पल
चंपा रानी,
चंपा रानी, चप्पल रानी है, चंपा रानी अलग आ जाएगी, वो किसी के लिए ट्रिगर बनती नहीं है, चप्पल रानी तो बन जाती है। तो ये ट्रिगर है। अब आपने ट्रिगर लिख लिए हैं। ट्रिगर के बाद क्या होता है, हमने गीता थेरेपी में जो इंट्रोडक्शन वीडियो था उसमें समझ लिया था कि सबसे पहले हमारा आमना सामना ट्रिगर से होता है, और जैसे ही ट्रिगर से आमना सामना होता है उसके बाद वहम आता है, ऑब्सेशन आता है, विचार आता है। वहम क्या आता है या ऑब्सेशन क्या आता है, विचार क्या आता है, वो यहां पर आप मेंशन करेंगे। इसके बाद विचार आता है कि जूता गंदा है, जूत देवता गंदे हैं, जूत देवता गंदे हैं। और जुराबी देवी से संबंधित वहम क्या आता है कि जुराबी देवी गंदी है। और इससे रिलेटेड वहम यही कि चप्पल भी गंदी है, पता नहीं चप्पल कहाँ कहाँ से टच होती है और चप्पल पर क्या क्या लगा होता है, इसलिए चप्पल गंदी है, चप्पल गंदी है, चप्पल रानी गंदी है। ये आपके ऑब्सेशन हैं, ये आपके वहम हैं या आपके विचार हैं ट्रिगर से संबंधित। अब इसके साथ संभावित खतरा जुड़ा हुआ है, संभावित डर या खतरा, वो क्या है वो यहां पर आप मेंशन करोगे।
जूत देवता से संबंधित खतरा क्या है कि क्या हो जाएगा कि बाहर से हम आए और जूते घर के अंदर लेकर आ गए तो क्या हो जाएगा?
घर गंदा।
घर गंदा हो जाएगा, घर गंदा हो जाएगा। और डर क्या है?
डर है।
बोलते जाओ।
ਹੱਥ ਧੋਣੇ ਪੈਣਗੇ, ਪੋਚਾ ਲਾਉਣਾ ਪਊਗਾ,
हाँ, हाथ धोने पड़ेंगे, पैर धोने पड़ेंगे, वो उसमें हम करेंगे भी पैर धोना, हाथ धोना, वो इसमें आ जाएगा।
नहाना पड़ेगा,
नहाना, वो सारा कंपल्शन का पार्ट है।
पोचा लगाना पड़ेगा।
पोछा लगाना पड़ेगा, ये तो आपका अलग से विचार है। तो इसका ये है कि फ्यूचर में, फ्यूचर में कुछ हो जाएगा, फ्यूचर में घर गंदा हो जाएगा, गंदगी फैल जाएगी, गंदगी फैल जाएगी, ये आपका डर है। सामान गंदा हो जाएगा, फर्श गंदा हो जाएगा, जहां जहां से जूते टच होंगे फर्श गंदा हो जाएगा। और जुराबी देवी से संबंधित क्या संभावित खतरा है कि जराब तो गंदी है, ये हमारा ऑब्सेशन है, इससे जुड़ा हुआ फियर या डर है कि जराब जहां जहां पर टच होगी वो वो चीजें गंदी हो जाएंगी, बेड गंदा हो जाएगा, बेड गंदा हो जाएगा और चादरें गंदी हो जाएंगी, चादर, और आपका जो भी संभावित खतरा है वो यहाँ पर मेंशन करोगे।
जैसे बेड पे
और चप्पल रानी से संबंधित भी यही खतरे हैं, यही सेम आपके डर इससे भी जुड़े हुए हैं।
सेम।
तो कल हमने क्या समझा था कि ये ऑब्सेशन है, आपको लगता है कि ये ट्रिगर ही समस्या की जड़ है, तो आप ट्रिगर को अवॉइड करने लग जाते हो। तो जो ट्रिगर को अवॉइड करना है वो हम लिखेंगे यहां पर। अवॉइड क्यों करते हो? क्योंकि आप संभावित खतरे से बचना चाहते हो। तो संभावित खतरे से बचने के लिए दो तरह का व्यवहार होता है, एक तो डूइंग का है और दूसरा अवॉइडिंग का है। तो डूइंग में कुछ करना, बार-बार करना, और अवॉइडेंस में बचने का प्रयास करना। इन दोनों को समझ लेते हैं। आपको लगता है कि, या ocd वालों को लगता है कि इस संभावित खतरे से बचने के लिए ये दो उपाय हैं। आप इस खतरे को कम करके इसको मिटाना चाहते हो, या आपको लगता है कि या मेरे मन में वहम आ गया है तो ये सच में हो जाएगा, और सच में हो जाएगा, सच में क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। और अगर ये हो जाएगा तो भाई ये तो बहुत बुरी बात है, गंदगी में रहना पड़ जाएगा, गंदगी के साथ रहना पड़ जाएगा। तो आपको जो फ्यूचर में खतरा नजर आ रहा है गंदगी फैल जाने का, घर गंदा हो जाने का, उसे पहले ही निकालने के लिए, उस खतरे को पहले ही निरर्थक करने के लिए डूइंग या अवॉइडेंस का व्यवहार किया जाता है। तो कल आप ये समझ गए थे, मैं फिर से आपको रिवाइज करवा रहा हूं। ocd में ये पार्ट सच लगने लग जाता है कि ये वहम या जो विचार आ रहे हैं ये सच हैं, इन दोनों में कोई संबंध नहीं है आपस में।
पूरा वीडियो देखने के लिए डाउनलोड करें Rajender Jodhpuria ऐप।